स्टूडेंट्स, चलिए आज की क्लास में हम फन करते हैं। टेंथ क्लास से हमारी बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है Footprints Without Feet, बगैर पैरों के पैरों के निशान, written by H G Wells. H G Wells was a British novelist, journalist, sociologist and historian. उनकी जो राइटिंग्स और क्रिएशंस में मेन थीम्स रहती हैं वो हैं pain, cruelty, social and political discussions, moral responsibility and human identity. Students, हमारी ये जो स्टोरी है ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। ये एक eccentric scientist, एक सन की वैज्ञानिक की कहानी है। His name was Griffin. He was a scientist and he discovered rare drug. That drug could make unclothed person invisible. एक सन की वैज्ञानिक था जिसका नाम ग्रिफिन था। उसने एक बहुत ही दुर्लभ ड्रग की खोज की और इस ड्रग का काम था बगैर कपड़ों के किसी भी व्यक्ति को ये अदृश्य बना देती थी, इनविजिबल बना देती थी। Griffin and his landlord didn't like each other. Griffin और उनके मकान का मालिक एक दूसरे को पसंद नहीं करते थे, इसलिए ड्यू टू एंगर, गुस्से में आकर Griffin set his landlord's house on fire. Griffin ने अपने मकान मालिक के मकान को, घर को आग लगा दी। उसके बाद Griffin swallowed a drug. Griffin ने एक ड्रग निगली। टुक ऑफ हिज क्लॉथ्स, अपने कपड़े उतार दिए। अब क्या हुआ? He could see everyone but no one could see him and he couldn't be caught. वो सबको देख सकता था, उसे कोई नहीं देख सकता था, और क्योंकि वो किसी को दिखाई नहीं दे रहा था, वो इनविजिबल था, इसलिए कोई उसे पकड़ नहीं सकता था। लेकिन क्योंकि अब वो बेघर हो चुका था, उसकी लाइफ में चेंज आ गया। He became homeless wanderer, quite invisible, without clothes and without money. Homeless, बेघर, वॉन्डरर, इधर से उधर घूमने वाला व्यक्ति बनकर रह गया। पूरी तरह से वो इनविजिबल था।
Without clothes and without money, ना उसके पास कपड़े थे ना पैसे थे। अब ये सीजन कौन सा चल रहा था? It was mid winter, it was very cold. सर्दियों के मध्य का मौसम था, बहुत ज्यादा ठंड थी। ग्रिफिन वॉज विदाउट क्लॉथ्स, और ग्रिफिन के पास कपड़े नहीं थे। So he entered a London store to pass night there, इसलिए वो London store में एक store के अंदर वो घुस जाता है ताकि वहां पर रात वो बिता सके। देयर ही स्टोल फूड, वहां पर store से उसने खाना चुरा लिया एंड एट इट, उस खाने को खा लिया। After that he wore warm clothes, गर्म कपड़े पहनकर वो बड़े आराम से वहां store में ही सो गया। सुबह उसे उठने में देर हो जाती है। तब तक क्या होता है, the assistants of the store saw and chased him. Store में काम करने वाले कर्मचारी आ जाते हैं जब उन्हें ग्रिफिन वहां पर दिखाई देता है, क्योंकि उसने वहां पर गर्म कपड़े पहन लिए थे, इसलिए जो असिस्टेंट्स थे store के अंदर कर्मचारी थे उनको ग्रिफिन दिखाई दे गया, तो वो उसके पीछे भाग लेते हैं। Griffin took off his clothes one by one and again became invisible. Griffin एक एक करके अपने कपड़े उतार देता है, दोबारा से अदृश्य हो जाता है। अब वो यहां नहीं रुकता। He entered a theatrical company, वो एक नाटक या ड्रामा कंपनी के अंदर घुस जाता है। वहां से उसने बहुत सारी चीजें ले ली। He took so many things from there. False nose, जो जोकर को लगाते हैं, नकली नाक, बिग बुशी साइड whiskers, बड़े झाड़ीदार गलमुच्छे, वो वहां से ले लिए। बैंडेजेस, पट्टियां बॉडी पे लपेटने के लिए, डार्क ग्लासेस, गहरे रंग के ग्लासेस, शीशे, चश्मे उसने ले लिए। देन लार्ज हैट, बड़ी सी उसने एक हैट ले ली, टोपी ले ली। And he hit the shopkeeper from behind, उसने शॉपकीपर को पीछे से हमला कर दिया। एंड रोब्ड हिम, उसको लूट लिया, उससे पैसे लूट लिए। Then he decided to go away from the crowded London, इसलिए भीड़ भाड़ वाले London से अब उसने सोचा मैं यहां से दूर चला जाता हूं, इतने सारे ये गलत काम हैं ये मेरे से हो गए हैं, तो अगर मैं पकड़ा जाता हूं तो मुझे पनिशमेंट मिलेगी, सजा मिलेगी। तो उसने क्या किया, ही बोर्डेड अ ट्रेन, उसने एक ट्रेन पकड़ी। And he went to the village of Iping, और वो आइपिंग नाम के गांव में चला जाता है। He stayed at an inn there, वो वहां पर इन मीन्स धर्मशाला में रुकता है। ही बुक्ड टू रूम्स, उसने दो कमरे वहां पर बुक करवाए, वो खुद एक था, रूम्स उसने दो बुक करवाए। बड़ी अजीब बात थी।
अब वहां क्या हुआ, the landlord's wife Mrs Hall try to be friendly with him. वहां पर जो लैंडलॉर्ड की वाइफ थी वो ग्रिफिन के साथ में दोस्ताना व्यवहार करना चाहती है, उससे ज्यादा से ज्यादा बातचीत करना चाहती है। But Griffin said that he didn't wish to be disturbed. Griffin कहता है कि मुझे डिस्टर्ब करने की, मुझे विचलित करने की या मुझसे ज्यादा बात करने की कोई जरूरत नहीं है। He had come there for solitude. मैं तो यहां एकांतवास करने आया हूं, मुझे तो यहां अकेले में शांति के साथ में रहना है। अब धीरे-धीरे करके उसके चोरी के पैसे खत्म हो जाते हैं। When stolen money was finished, जब उसके चोरी के पैसे खत्म हो गए, at the time he pretended that he was expecting, expecting means उम्मीद होना, प्रिटेंडेड मीन्स दिखावा करना, that he was expecting a check to arrive at any moment. Moment means किसी भी पल। तो जब उसके पैसे खत्म हो गए तो उसने लैंडलॉर्ड की वाइफ के सामने यह दिखावा करना शुरू कर दिया कि मेरा एक चेक आने वाला है, वो चेक कभी भी मेरा आ सकता है और आते ही मैं आपका जो रेंट है वो पे कर दूंगा। अब पैसे उसके पास नहीं थे। So he did one thing, उसने एक और गलत काम करने की सोची और वो किया। क्या? ही वेंट, और you can say he entered the clergyman's house. वो clergyman यानी कि चर्च के पादरी के घर के अंदर घुस जाता है। He stole his money, you can say he stole the clergyman's money. पादरी के घर से पैसे चुरा लेता है। वो वहां पर इनविजिबल था, ग्रिफिन वहां पर इनविजिबल था। तो क्या हुआ, clergyman and his wife heard the chink of money but saw nobody in the room. Clergyman, पादरी और उनकी पत्नी को नोटों की जो आवाज है, पैसों की जो आवाज है वो तो सुनाई दी, लेकिन उन्हें कमरे में कोई भी दिखाई नहीं दिया। और जो जैसा व्यवहार था, बिहेवियर था ग्रिफिन का, उसके according people talked about his uncommon behaviour, people use to talk. आप ऐसा कह सकते हैं, लोग उसके असाधारण बर्ताव के बारे में अक्सर बातें किया करते थे, क्योंकि ग्रिफिन बड़ा अनकॉमन बिहेवियर उसका था, अजीबोगरीब व्यवहार था, किसी से बातें नहीं करता था, ज्यादा किसी से मिलता जुलता नहीं था। अब क्या हुआ, the landlord and his wife, when they saw that the doors of Griffin's room were open, the doors were not closed, you can say कि ग्रिफिन के रूम के जो डोर्स थे वो खुले हुए थे, बंद नहीं थे। So the landlord and his wife entered the opened room, खुले कमरे के अंदर वो दोनों घुस जाते हैं। At the same time Griffin entered his room He was still invisible, अब भी वो अदृश्य था। लैंडलॉर्ड और उसकी वाइफ ग्रिफिन को नहीं देख सकते थे, लेकिन ग्रिफिन ने उनको देख लिया। The landlord and his wife noticed so many things related to Griffin, his bandages, his glasses, his hat, etcetera. So when Griffin saw the landlord and his wife in his room, he got angry. Griffin ने देखा कि लैंडलॉर्ड और उसकी पत्नी विदाउट मेरी परमिशन के मेरे रूम में घुसे हुए हैं, उसको गुस्सा आ जाता है। He rose a chair and pushed out of the room, pushed out of the room. तो उसने चेयर उठाई और उनको चेयर को हवा में हिला डुलाकर उनको डरा दिया और उनको रूम से बाहर भगा दिया। The landlord's wife Mrs Hall, उनका नाम है Mrs Hall, thought that the room was haunted. उनको लगा कि यह कमरा भूतहा बन चुका है, इस कमरे में भूत हैं। अब यहां पर भी ऐसा ही इंसिडेंट हुआ और clergyman के घर पे भी ऐसा ही इंसिडेंट हुआ। clergyman के घर पे चोरी हुई लेकिन दिखाई कोई नहीं दिया। यहां पर भी ये ऐसा इंसिडेंट हुआ कि चेयर मूव कर रही थी, chair was in a moving position, it was moving here and there, लेकिन दिखाई कोई नहीं दिया। So the main suspect was Griffin according to his behaviour. अपने बिहेवियर के कारण इस पूरे इंसिडेंट में दोनों के दोनों जो इंसिडेंट्स, ये इंसिडेंट्स हुए, इनमें ग्रिफिन का नाम आया और इसलिए the police was called, policeman came. Police को बुलाया गया और पुलिसमैन आ जाता है। अब यहां पर Griffin was wearing clothes, he was wearing bandages on his face. तो जब पुलिस उसके पीछे भागती है, Griffin took off the bandages from the face and he threw off his hat. Griffin ने अपनी हैट उतार कर फेंक दी, अपने मुंह से, फेस से पट्टियां, बैंडेजेस उतार कर फेंक दी। तो क्या हुआ, उसका जो फेस है, हिज फेस बिकेम इनविजिबल, उसका चेहरा अदृश्य हो गया। And he was looking a headless man, वो बगैर सिर वाला आदमी दिखाई दे रहा था। जब लोगों ने यह देखा, पीपल बिकेम हॉरिफाइड, बगैर सिर के आदमी को देखकर लोग बड़े भयभीत हो गए। अब वहां पर जो पुलिसमैन आए थे उनका नाम था mister Jeffers. Griffin hit the policeman mister Jeffers. Griffin ने पुलिस वाले जो मिस्टर जेफर्स थे उनको भी हिट किया, उनको भी चोट मारी। And after that he started taking off clothes one by one and he became more and more visible. एक एक करके ग्रिफिन ने कपड़े अपने उतारना शुरू कर दिया और धीरे धीरे करके वो आहिस्ता आहिस्ता पूरे तरह से अदृश्य हो जाता है। At last Griffin got free from everyone. आखिर में ग्रिफिन हर किसी की गिरफ्त से मुक्त हो जाता है, आजाद हो जाता है। एंड ही रैन अवे, और वो भाग जाता है।
From starting till ending हमने स्टोरी को स्टडी किया, रीड किया, एंजॉय किया। होप करते हैं आपको मजा आया होगा। लेकिन यहां हम स्टडी करके देखते हैं कि ग्रिफिन की ओवरऑल पर्सनैलिटी कैसी थी, उसकी ओवरऑल पर्सनैलिटी कैसी थी, उसके करेक्टर स्केच के बारे में कोई भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, आप क्या लिखेंगे? आप लिख सकते हैं Griffin was a crazy scientist, Griffin was a brilliant scientist, Griffin was very successful person और very successful scientist. At the same time he was an eccentric scientist, crazy and eccentric. सनकी, वो एक सनकी वैज्ञानिक था। He discovered a rare drug that could make human body as transparent as glass. उसने एक ऐसी दुर्लभ ड्रग की खोज की थी जो मनुष्य के शरीर को इतना पारदर्शी बना सकती थी जितना कि शीशा होता है। शीशे की तरह मनुष्य के शरीर को पारदर्शी वो ड्रग बना सकती थी। ऐसी ड्रग की खोज ग्रिफिन ने की थी। He was a lawless person, वो कानून को ना मानने वाला इंसान था, scientist था, वैज्ञानिक था। He stole things from the shop, उसने शॉप से चीजों को चुराया, store से चीजों को चुराया। He hit a shopkeeper, उसने शॉपकीपर को चोट मारी। स्टोल मनी, वहां से पैसे चुराए। clergyman से पैसे चुराए। He stole clergyman's money, उसने clergyman से भी पैसे चुराए। And at last he, he, he also hit the policeman, उसने पुलिस वाले को भी हिट किया, चोट मारी। तो ये मेन पॉइंट्स है जो आप ग्रिफिन के कैरेक्टर स्केच से रिलेटेड नोट डाउन कर सकते हैं और आप लिख सकते हैं। स्टूडेंट्स, होप करते हैं आपको ये स्टोरी समझ में आई होगी। अगली वीडियो में अगली स्टोरी के साथ आपसे फिर होगी मुलाकात। Thank you.